राजधानी raipur समेत पूरे प्रदेश में भीषण गर्मी का प्रकोप देखने को मिल रहा है। इसी बीच आज से नौतपा की भी शुरुआत हो चुकी है। नौतपा के शुरू होने के बाद प्रदेश में और भी भीषण गर्मी पड़ने के आसार जताए जा रहे हैं। मौसम विभाग के अनुसार प्रदेश समेत पूरे देश में आज से नौतपा की शुरुआत हो गई है। नौतपा के चलते मौसम विभाग ने अगले नौ दिनों तक प्रदेश में भीषण गर्मी पड़ने के आसार जताए हैं। लेकिन प्रदेश में कल से मौसम के मिजाज में बदलाव देखने को मिल रहा है। इसी के चलते प्रदेश के कई स्थानों में नमी के कारण हल्की बारिश के आसार भी जताए गए हैं। मौसम विभाग के अनुसार बारिश की वजह से तापमान में कोई बदलाव देखने को नहीं मिलेगी। माना जाता है कि नौतपा के दौरान सूर्य रोहिणी नक्षत्र में प्रवेश करता है। इस साल नौतपा 25 मई से 2 जून के बीच है। अधिकांशतः इस समय गर्मी का चरम इसी समय देखने को मिलता है।
देखिए, अभी तो फिलहाल चूँकि पश्चिमी विक्षोभ पास हो रहा है, जिसके कारण से आज विंड पैटर्न में ज़ाहिर तौर पर बदलाव होगा और बदलाव होने के कारण से अरब सागर से कुछ हद तक जो पश्चिमी हवा है वो उसका प्रभाव है मुख्य रूप से उत्तर chhattisgarh में पड़ने की संभावना है। दक्षिण chhattisgarh में भी रहेगा, लेकिन वहाँ पर चूँकि ऑलरेडी टेम्परेचर है काफ़ी कम चल रहा था, तो वहाँ पर दक्षिण chhattisgarh में तो मैक्सिमम टेम्परेचर में अभी अगले दो तीन दिन वृद्धि होने की संभावना है, जबकि उत्तर chhattisgarh में अभी फ़िलहाल जो बिलासपुर संभाग और सरगुजा संभाग में उसमें गिरावट होने की संभावना है, जबकि मध्य क्षेत्र में हल्की उतार चढ़ाव के साथ में इसमें विशेष परिवर्तन होने की संभावना नहीं है। इस बीच अभी एक दो दिन है, अगले तीन दिन तक, मतलब आज कल और परसों है, प्रदेश में एक दो स्थानों पर हल्की वर्षा होने या गरज चमक के साथ छींटे पड़ने की संभावना है। साथ ही साथ प्रदेश में एक दो स्थानों पर गरज चमक के साथ अंधड़ चलने और वज्रपात होने की भी संभावना बनी हुई है।
For more newsupdates, do subscribe, like, share and comment. Clipper 28.